हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका PRABAL DEFENCE ACADEMY में। मैं हूं योगेश शर्मा और आप पीछे देख ही रहे हैं कि आज हम कवर करने वाले हैं अग्नि सीरीज़ की मिसाइलें, जिनके जैसे ही लेटेस्ट वर्जन के जो कि टेस्ट किए जाते, कंडक्ट किए जाते हैं इंडिया में, तुरंत ही चाइना और पाकिस्तान नर्वस होना शुरू कर देते हैं। तो क्या है उनकी नर्वसनेस का कारण और क्यों ये दुश्मन के लिए एक बड़ा थ्रेट क्रिएट कर देती हैं, तो इस पूरा जानेंगे इस वीडियो के अंदर इस कंप्लीट जानकारी और अग्नि सीरीज़ की मिसाइलों को कवर करने वाले हैं। तो चलिए बढ़ते हैं, देखते हैं कि अग्नि सीरीज़ के जो शुरुआत है वो किस प्रकार से हुई। उससे पहले आपको पता है कि अग्नि जो सीरीज, जो मिसाइल, अग्नि जो मिसाइल सीरीज़ है वो बैलिस्टिक मिसाइल सीरीज़ है। बैलिस्टिक मिसाइल्स होती क्या हैं आपको पता है, दो तरह की मिसाइलें होती हैं, क्रूज मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइल। क्रूज मिसाइल जिसका एग्जांपल आप ब्रह्मोस, इसके भी तीन वर्ड टाइप्स होते हैं, सबसोनिक, सुपरसोनिक, हाइपरसोनिक। मेनली बात करते हैं बैलिस्टिक और cruise. Ballistic missiles fire forget missile कही जाती हैं, यानी इनमें डायरेक्शन जो प्रणाली है वो चेंज करने की कैपेबिलिटी नहीं होती। अगर एक बार जो डायरेक्शन इनको दे दी गई, एक बार जो टारगेट लॉक कर दिया गया, ये उसी जगह जा कर के बस्ट होंगी, ये अपना टारगेट चेंज नहीं कर सकती। लेकिन क्रूज मिसाइल के पास कैपेबिलिटी होती है कि अपना टारगेट चेंज कर सकती हैं। फॉर एग्जांपल, आपने इस जगह को टारगेट किया और इस जगह से कोई भी मिलिट्री व्हीकल मूव करके इस तरफ चला गया, लेकिन ये जो बैलिस्टिक मिसाइल है ये इसी जगह को हिट करेगी, इसलिए इसको फारगे फायर फॉरगेट मिसाइल कहा जाता है, दागो और भूल जाओ। क्रूज मिसाइल अपना डायरेक्शन चेंज कर सकती है, अगर टारगेट ने अपना डायरेक्शन बदला है तो मिसाइल भी अपना डायरेक्शन बदल के टारगेट को हिट करती है। बेसिकली इसी प्रकार से देखते हैं आप इसका टॉप हेड में वारहेड इसका माउंट किया जाता है और ये सारे टुकड़े इस प्रकार से, और ये जाकर के दुश्मन पे बरसते हैं इस प्रकार से, काफ़ी ज़्यादा डैमेज दुश्मन का करते हैं जा करके, ठीक है। इस प्रकार से वारहेड इसका टुकड़ों में बिखर करके ज़मीन को हिट करता है। जिस प्रकार से जो मिलिट्री इक्विपमेंट है जो भी है, चाहे यहाँ आर्म जहाँ पे इन्फेंट्री रेजिमेंट हो कोई भी, या फिर किसी प्रकार का मिलिट्री का जुमावाड़ा हो, उसको अगर हिट करना है तो इस प्रकार से वारहेड टूट टूट करके आपके गिरते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा डैमेज करते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से भी ये काफ़ी ज़्यादा घातक हो जाती हैं, काफ़ी ज़्यादा वारहेड कैरी कर सकती हैं, काफ़ी हाईली स्पीड से मूव कर सकती हैं, इनकी रेंज काफ़ी ज़्यादा होती है, तो इसलिए कहीं ना कहीं दुश्मन के लिए थ्रेट क्रिएट करती ही करती हैं। जिस प्रकार से आप देख रहे हैं कि नॉर्थ कोरिया जो भी आईसीबीएम यानी इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल का अगर टेस्ट करता है तो कहीं ना कहीं थ्रेट क्रिएट करता है जापान के लिए, साउथ कोरिया के लिए, वो कहीं ना कहीं नर्वस हो जाते हैं पड़ोसी देश। इसी प्रकार से चाइना, चाइना भी नर्वस होता है इंडिया के अग्नि सीरीज़ को लेकर के, क्योंकि वो अक्सर बोलता रहता है कि इंडिया अग्नि सीरीज़ अग्नि सिक्स पे काम कर रहा है, अग्नि इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण कर रहा है, जिससे रीजन में कहीं ना कहीं अनसर्टेनिटी, अनस्टेबिलिटी आ सकती है, अशांति फैल सकती है। लेकिन इंडिया कभी भी किसी देश की इंटेग्रिटी को चैलेंज नहीं करता, किसी भी देश की सॉवरेंटी को चैलेंज नहीं करता, सबकी सॉवरेंटी का रक्षा, रक्षा और सम्मान करता है। इसलिए इंडिया सिर्फ ये जो कर रहा है ये सब रीजन के हित में ही कर रहा है, क्योंकि जिस प्रकार से स्ट्रेटजी पाकिस्तान और चाइना की रही है ये कहीं ना कहीं रीजन में अनस्टेबिलिटी पैदा करती है। हिंदुस्तान ही देश है जो कि इतने अपने पड़ोसी रीजन्स, पड़ोसी देशों में स्टेबिलिटी बनाए हुए है, इसलिए पड़ोसी अच्छे प्रकार से ग्रो कर पा रहे हैं, ठीक है। जहाँ भी चाइना ने अपना इन्फ्लुएंस दिखाया है उनके नतीजे आपके सामने हैं, देख ही रहे हैं किस प्रकार के नतीजे मिल रहे हैं, ठीक है।
नेक्स्ट बात करेंगे, अगर working of Agni missile की देखेंगे तो Agni missile जो बैलिस्टिक मिसाइल है, जो कि इनिशियली प्रोपेल्ड जो कि रॉकेट सीरीज, इसको देखिए सबसे पहले स्टार्ट किया गया था, आप जानते हैं मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाने जाते हैं एपीजे अब्दुल कलाम। एपीजे अब्दुल कलाम की लीडरशिप में जब वो डीआरडीओ के अध्यक्ष रहे तब इस कार्यक्रम को लॉन्च किया गया, जिसमें अग्नि सीरीज पे काम किया गया। अग्नि फर्स्ट से लेकर के आज अग्नि फिफ्थ तक हम आए हैं और रिसेंटली अग्नि सिक्स पे भी काम जारी है। ठीक है, इसको कंटिन्यू एसिलरेट किया गया, इसके प्रोपेलेंट को रन आउट करते हुए, इन चीज़ों को देखते हुए, इसकी टाइम वेलोसिटी, इन पर काम निरंतर चलता रहा, इसकी कैपेबिलिटी को निरंतर बूस्ट किया गया और उसके वर्जन इस प्रकार से आते रहे। तीन फेज बेसिकली किसी बैलिस्टिक मिसाइल के पास होते हैं, boost phase, mid course phase और टर्मिनल फेज, जिसको आप देख सकते हैं इस प्रकार बांट सकते हैं। ठीक है, बीच का आपका मिड फेज जो वारहेड कैरी करके ले जा रहा है, नेक्स्ट आपका बूस्ट फेज जो बूस्ट करने के जो इसको स्पीड देने के उसके बाद इससे कनेक्शन उसका हट जाता है और वो दूर जा करके गिर जाता है। वॉरहेड की बात करें तो वॉरहेड टुकड़ों में बिखर करके किसी भी टेरिटरी को हिट करता है, जिसकी वजह से वो दुश्मन की टेरिटरी को काफ़ी ज़्यादा डैमेज पहुंचाता है, क्योंकि वो एक टारगेट नहीं, वो बिखरे हुए टारगेट के तौर पे ज़मीन पे हमला करता है, जिसकी वजह से वो कहीं ना कहीं दुश्मन की सेना में एक खौफ जनरेट करता है। हालांकि फायर फॉरगेट मिसाइल है, लेकिन फिर भी इसको इतनी ईजिली डिटेक्ट नहीं किया जा सकता है, कहीं ना कहीं दुश्मन की सेना को डैमेज पहुंचाया जाता है इन मिसाइलों के द्वारा। इसलिए ही तो चाइना और पाकिस्तान दोनों ही इससे थ्रेट महसूस करते हैं, क्योंकि चाइना पूरा इस मिसाइल ट्रेजेक्टरी की जद में आता है। नेक्स्ट बात करेंगे इंटीग्रेटेड गाइडेड मिसाइल डेवलपमेंट कार्यक्रम की, तो ये आपका जैसे कि बताया मैं 1983 में under the leadership of APJ Abdul Kalam के चलाया गया। इसमें टू स्टेज रॉकेट आपको पता है कि इस्तेमाल हुए शुरुआत में, डीआरडीओ का इसमें एक अहम योगदान रहा है और एपीजे अब्दुल कलाम का भी। अगर डेवलपमेंट ऑफ अग्नि सीरीज की बात करें तो ये आईजीएमडीपी के अंतर्गत 1983 में है, जिसमें पांच मिसाइलों पर टारगेट रखते हुए एपीजे अब्दुल कलाम की लीडरशिप में इसको आ, आ, चलाया गया, जो डीआरडीओ के द्वारा से इसको लीड किया गया, जिसके अंतर्गत अग्नि सीरीज को भी कंटिन्यू किया गया। ठीक है, 1989 में आप देखते हैं इंडिया ने सबसे पहली अग्नि सीरीज की मिसाइल का फर्स्ट टाइम परीक्षण किया और 1992, 1994 आते आते अग्नि सीरीज अग्नि सीरीज की जो मिसाइल है उसे कहीं ना कहीं इंडियन भारतीय सेनाओं में इंडक्ट कर लिया गया।
अग्नि सीरीज की अगर मिसाइल के डेवलपमेंट कार्यक्रम की बात करें तो ये 1983 में इसको चलाया गया under the leadership of APJ Abdul Kalam, जिनको मिसाइल मैन के ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि उनका एक अहम योगदान रहा है मिसाइल डेवलपमेंट। डीआरडीओ ने इसको लीड किया और इसमें फर्स्ट स्टेजेस ऑफ इंडिया का S L V three space launch vehicle का इस्तेमाल करते हुए हमने इसको कर दिखाया और फर्स्ट वेरिएंट अग्नि का बना करके तैयार कर दिया, जो कि 1994 में हमको देखने को मिला। नेक्स्ट बात करते हैं अग्नि मिसाइल सीरीज की बात करें तो अग्नि मिसाइल सीरीज बैकबोन है इंडिया के न्यूक्लियर वेपन डिलीवरी की कही जाती है, जिसमें हम सीरीज देखते हैं एक से लेकर पाँच तक और छठवीं पे भी काम चल रहा है और जिसको लेकर के चाइना नर्वस होता रहता है बार बार अग्नि फाइव को लेकर के और अग्नि सिक्स को लेकर के। ठीक है, अग्नि मिसाइल्स की सीरीज आप देख रहे हैं फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ। इन पर अगर हम बात करें तो अग्नि फर्स्ट की आप जो बात करेंगे इसको अप्रैल उन्नीस दो हज़ार बारह, अगर अग्नि टू की बात करें तो 2013, अग्नि थ्री 2015, इस प्रकार से इसमें कुछ बदलाव होते हुए और इनको टेस्ट किया जाता है। एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से इनको चेक किया जाता है, जैसे आप देख रहे हैं कंप्लीट चाइना, रसिया इंक्लूडिंग, इस प्रकार से पूरा इस अग्नि फाइव की जद में आता है। तो इसलिए ये कहीं ना कहीं थ्रेट क्रिएट कर देता है, क्योंकि चाइना का ऐसा कोई भी रीजन नहीं है जिसको हम हिट नहीं कर सकते, इंक्लूडिंग और आईसीबीएम इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल इसलिए इसको कहा जाता है क्योंकि ये कॉन्टिनेंटल मारने की क्षमता रखती हैं। ठीक है, including not only Indian subcontinent, Indian subcontinent को तो काउंटर करती ही करती हैं, साथ ही साथ आप देख रहे हैं ये पूरा रीजन, अफ्रीकन रीजन, आप देख रहे हैं यूरोप का रीजन भी हिट करने की क्षमता रखती हैं, इसलिए इसको इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल बोला जाता है। इसकी अगर ऑपरेशनल रेंज की बात करोगे तो 5500 से लेकर 5800, चाइना कहता है कि इंडिया ये कम बताता है, लेकिन क्या इसकी एक्चुअल लेंथ, इसकी जो एक्चुअल रेंज है वो कभी रिवील नहीं होती, क्योंकि ये कहीं ना कहीं एक कंसर्निंग होता है। अगर इसका वजन की बात करोगे तो पचास हज़ार के जी इसके अंदर वजन देखने को मिलता है। लेंथ की बात करें 17.5 मीटर रहती है, डायमीटर इसका दो मीटर रहता है और इसकी स्पीड 24 मैक देखने को मिलती है। ठीक है, यानी साउंड की स्पीड से 24 टाइम्स स्पीड से ट्रेवल कर सकती है। न्यूक्लियर वॉरहेड ले जाने में माहिर है, वजन 1500 केजी तक पेलोड ले जा सकती है आसानी से। तो ये इसलिए ही कहीं ना कहीं एक थ्रेट बना देती है दुश्मन की सेना के लिए। अग्नि फर्स्ट की बात कर लेते हैं तो अग्नि फर्स्ट बनाने का जो कार्यक्रम है ये 1999 से ही चालू कर दिया गया, जिसके अंतर्गत शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल को बनाया गया। <clears throat> इसके बाद मीडियम रेंज बैलिस्टिक मिसाइल जिसकी क्षमता जो 1200 किलोमीटर तक, 700 से लेकर के 1200 किलोमीटर तक रही।
अग्नि फर्स्ट पे बात कर लेते हैं। अग्नि फर्स्ट का जो डेवलपमेंट का जो कार्यक्रम है वो 1999 में स्टार्ट हुआ और जो अग्नि फर्स्ट है वो शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल के नाम से जानी जाती है। Medium range ballistic missile, short range ballistic missile, इसकी रेंज की बात करें 700 से लेकर के 1200 किलोमीटर तक की रहती है। प्रोपेलेंट इसका सॉलिड प्रोपेलेंट बूस्टर इसमें इस्तेमाल किया जाता है। ये अग्नि फर्स्ट। नेक्स्ट अग्नि सेकंड की अगर बात करें तो अग्नि सेकंड आपकी प्रोटोटाइप है। अग्नि सेकंड मिसाइल जो के जिस जिसको भारत डायनामिक्स लिमिटेड ने आ, इसकी रेंज की अगर बात करोगे तो 2000 किलोमीटर तक की इसकी रेंज, पेलोड कैपेसिटी इसकी रहती है 1000 केजी की और two stages ballistic missile mode में काम करती है। सॉलिड फ्यूल प्रोपेलेंट इसके अंदर इस्तेमाल होता है। अग्नि सेकंड मिसाइल के बारे में। अग्नि थर्ड पे बात करते हैं तो अग्नि थर्ड की अगर हम बात करें तो अग्नि थर्ड को जो है इसको सक्सेसफुली टेस्ट किया गया था 2007 में पहली बार। टू स्टेजेस वही सेम सॉलिड प्रोपेलेंट। रेंज बात करेंगे तो रेंज भी इंक्रीज होगी थ्री फाइव यानी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड किलोमीटर तक की रेंज और पेलोड कैपेसिटी 1500 केजी तक का पेलोड ले जाने में माहिर। नेक्स्ट बात करेंगे अग्नि फोर की, तो अग्नि फोर की अगर हम पेलोड कैपेसिटी वही 1000 केजी, लेकिन इसकी रेंज बढ़ करके 3500 से 4000 किलोमीटर तक की रेंज में मार सकती है। सरफेस टू सरफेस मिसाइल है। Mobile launcher two stage solid fuel system पे काम करने वाली, जो कि स्टेट ऑफ आर्ट एवियोनिक्स पे फिफ्थ जनरेशन। तो ये कहीं ना कहीं अब देख रहे हैं अपग्रेडेशन फोर्थ और फिफ्थ आते आते, इसलिए दुश्मन की नर्वसनेस भी बिल्कुल लाजमी है। अग्नि फिफ्थ आप देखेंगे तो अग्नि फिफ्थ ये solid intercontinental ballistic missile ICBM, जिसकी जद में न सिर्फ इंडियन सब कॉन्टिनेंट आता बल्कि दूसरे कॉन्टिनेंट भी शामिल हैं। Surface to surface ballistic missile है, again three stages solid rocket pro powered है और 1.5 टन न्यूक्लियर वारहेड ले जाने माहिर। और आपको पता है India is a nuclear powered nation, ठीक है, इसलिए न्यूक्लियर वारहेड कहीं ना कहीं थ्रेट क्रिएट कर देता है पूरे के पूरे रीजन में। कहते नहीं थे लोग कि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर नेशन है, ये मत करिए वो मत करिए, लेकिन आप देख रहे हैं ना कि सर्जिकल स्ट्राइक भी हुआ, बालाकोट स्ट्राइक भी हुआ, कहाँ रहे उसके न्यूक्लियर वेपन? तो ऐसा नहीं है कि न्यूक्लियर वेपन कोई आम बात होती है चला देना कि पाकिस्तान ऐसे ही चला देगा ना nuclear weapon. Fire forget missile system, जो कि फायर फॉरगेट आप जानते हैं जो भी बैलिस्टिक मिसाइल फायर फॉरगेट मोड में होती हैं। अग्नि प्राइम मिसाइल जिस पे काम चल रहा है, ठीक है, जिसकी रेंज मानते हैं और ये जो कि आप देख रहे हैं कि ये जो पेलोड कैपेसिटी इसकी 1000 किलो केजी तक का पेलोड ले जा सकती है। और अग्नि सी एस सौर मिसाइल जिसकी बात कही जा रही है वो लगभग 10,000 किलोमीटर तक की रेंज उसकी बताई जा रही है, क्योंकि अभी खबरों में रियलिटी क्या है आने पर ही पता चलेगी, लेकिन इनकी ओर से क्लेम किया जाता है उसकी बात हम कर रहे हैं। नेक्स्ट और बढ़ेंगे तो देखेंगे हमारे पास में अग्नि सिक्स, जिस पे बात, जिस पे जो कि सबमरीन और लैंड दोनों से, जैसे आपने देखा ना कि इसकी जब इनमें वर्जन अपग्रेड हो रहे हैं तो रेंज के साथ साथ इनकी कैपेबिलिटी भी बूस्ट की जा रही है, वॉरहेड को भी इंक्रीज किया जा रहा है, इनकी कैपेबिलिटी को भी बूस्ट किया जा रहा है, इनकी अलग अलग टेक्नोलॉजी अलग अलग जगहों से इनको लॉन्च करने की स्टाइल टेक्निक टैक्टिक्स में कहीं ना कहीं फेरबदल किया जा रहा है। तब जाकर के ये मिसाइल जो टेक्नोलॉजी है ये अपने आप में लीथल बन रही है और दुश्मन के लिए खौफ पैदा कर रही है। तो उम्मीद है ये अग्नि से मिसाइल सीरीज़ आपके लिए हेल्पफुल रही होगी, एक जानकारी प्रोवाइड करी होगी आपको। और मिलते हैं अगले इसी प्रकार के वीडियोस में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।